पीएम नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विकसित भारत संकल्प यात्रा के लाभार्थियों से बात की। पीएम मोदी की बातचीत पर ट्रांसजेंडर लाभार्थी ने एक एक कर पीएम मोदी को लेकर बयान दिया है। एक ट्रांसजेंडर ने कहा है कि हमें खुशी है कि पीएम मोदी ने ट्रांसजेंडर समाज के लोगों के लिए असम रेलवे स्टेशन पर चाय की दुकान खोलने की बात कही है। हमें खुशी है कि पीएम मोदी ट्रांसजेंडर समुदाय के बारे में सोच रहे हैं।
अच्छा लगा, प्रधानमंत्री जी से बात हुई, मुझे बहुत खुशी मिली। मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि उनसे मेरी बात होगी। और मैं मोना बोल रही हूँ, एल एन टी मॉल के पास मेरी दुकान है और मैं अपना काम करती हूँ स्टार्टिंग से।
आप खुद का काम अभी क्या काम कर रहे हो?
अभी मेरा चाय का ही काम है। हम्म।
इसकी स्टार्टिंग कैसे हुई?
स्टार्टिंग मेरी हुई थी दस साल हो गई, पर मेरा लाइसेंस नहीं बना, फिर लाइसेंस भी बनवाया इन्होंने और दस हज़ार की लोन मिली, उससे मैं अपना दुकान चालू की। लॉकडाउन में कोई सुविधाएँ नहीं थी मेरे पास, बेलाचार हो गई थी, कोई सहारा नहीं था। पर कारपोरेशन वालों ने बोले, नगर निगम वालों ने कि दस हज़ार का लोन मिल रहा है, मोना जी आप आओ। मैं खुशी से पागल हो गई। वो फिर प्रधानमंत्री के थ्रू मुझे दस हज़ार की लोन मिली, फिर बीस का मिला, फिर पचास का।
लोन लेके शुरुआत हुई काम आपका जो किन्नर समाज के लोग हैं वो तो ये काम नहीं करते तो उन्हें क्या कहते हो?
हाँ जी। नहीं, वो बहुत खुश थे मेरे काम लेके, बोले मोना जी आप काम करो, अच्छी बात है।
तो सुबह कितने बजे खोल लेते दुकान?
दुकान में खोल लेती हूँ छः बजे दस बजे तक।
तो फिर आते कैसे हो यहाँ पे?
आती मैं ऑटो से हूँ।
ऑटो से।
हाँ जी।
आपके पास जो गाहक आते हैं किन्नर समाज भी आता है आपके पास?
हाँ, सारे आते हैं।
वो भी चाय पीने आते हैं?
हाँ, वो भी चाय पी के बहुत खुश होते हैं, उनको भी खुशी मिलती है।
आप कहाँ से हो बेसिकली?
हाँ, रांची झारखंड।
रांची झारखंड से। तो जो किन्नर समाज है वो बधाई लेने गया था, आप कभी गए बधाई लेने?
नहीं, मैं कभी नहीं गई, मैं अपना ही काम की।
खुद का ही काम करते हो।
हाँ जी।
मोदी जी से आज बात हुई तो आपने बोले कि लोन लिया था पहले, तो लोन कब लिया था?
हाँ जी। लोन हो गई तीन साल पहले ली थी दस का, उसके बाद मेरा बीस का हुआ, उसके बाद मेरा अभी पचास का चल रहा है।
आ, सबसे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन दूंगी। मैं मेरा नाम मोहिनी है और मैं साथी ट्रस्ट में एज ओ आर डब्ल्यू के पद पर कार्यरत हूँ और मैं नागपुर से हूँ। और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है कि हमारे श्री माननीय जी प्रधानमंत्री जी है, जो मोदी जी है, उन्होंने आ, किसी किन्नर से बात करी। आज समाज कहीं ना कहीं हमें आज भी द्वेष नज़र से देखते हैं, लेकिन हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री जी है, सच में सबका विकास और आ, सबका जो प्रगति है एक साथ होने वाली है। तो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री जी ने इनिशिएटिव लिया है, उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि एक तृतीय पंथी से बात करने के बाद में उन्होंने उसकी आ, उसकी सलाह मशवरा करी, उसके बारे में पूछा, उसको आ, किस चीज़ की ज़रूरत है, किस आ, किस तरह से उसकी जीवनी वो जी रही है, उस बारे में उसने उन्होंने उनसे सवाल पूछे। तो मुझे ये सुन के और ये देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा। शुरुआती तौर पे मोना जी ने जो दस हज़ार से लोन उठाकर जो अपनी प्रगति की है या फिर अपने रोज़गार का माध्यम चुना है उन्होंने, तो उस चीज़ के लिए भी मैं बहुत प्राउड फील करती हूँ।
मोना जी, अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो सच में दिल से मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत अच्छी वाली विश कि आप और भी आगे बढ़े, क्योंकि कहीं ना कहीं आप हमारे लिए इंस्पिरेशन बन के आए हो सामने, क्योंकि जो चाहते हैं सच में कि हमारी ज़िंदगी कब तक यू बेगिंग करते हुए, कब तक यू कुछ ना कुछ हम लोगों से मांगते हुए बिताएंगे। तो आज मेरी भी सोच ये है कि मैं खुद का कमाऊँ और खुद के कमाने से मैं अपनी ज़िंदगी बिताऊँ। तो कहीं ना कहीं आप मेरी इंस्पिरेशन है और मैं भी चाहती हूँ कि कहीं ना कहीं मेरा भी एक अच्छा खासा बिजनेस हो जिसमें मैं खुद की कमाई खुद के तरह से खुद के जीवन में लगाऊँ और उसकी कोशिश करूँ कि वो प्रगत देश की प्रगत मैं किन्नर बनूँ। So thank you so much कि आप हमारी इंस्पिरेशन बनी।
है क्या, और उसे देखकर आपको क्या महसूस हुआ, क्या लगा आपको?
अ, नमस्कार। सबसे पहले मेरा नाम तनुश्री है और आज ये देख के बहुत खुशी हुई कि अ, हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी है, उन्होंने एक किन्नर के साथ में अ, वार्तालाप की, अ, उनके जीवन के विषय में, उनके रोज़गार के विषय में पूछताछ की। ये देख के बहुत खुशी हुई है कि अ, कि अब सरकार भी अ, जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है, हमारी जो कम्युनिटी है, उनके लिए अ, कुछ सोच रही है और उनके जो भी इश्यूज़ है या जो भी उनका वैवाहिक जीवन के लिए है, अ, जो लाइवलीहुड जीवन के लिए अ, जो परेशानियां आती है उसके तरफ में वो ध्यान दे रही है। जैसे कि अ, मोना जी ने कहा था कि उनको करीब दस हज़ार रुपये तक के लोन मिला हुआ है और उससे उन्होंने अपना अ, जो बिजनेस है वो आगे बढ़ाया है और बिजनेस में बहुत सपोर्ट मिला है। तो अ, मैं आशा करती हूँ अ, कि ये जो सरकार हमारी अभी आई है, तो ये सरकार और भी जो हमारे अ, किन्नर बहनें हैं जो बेगिंग के अलावा दूसरा कुछ काम करना चाहते हैं और अपने पैरों पे खड़ा होना चाहते हैं, तो आप उनके विषय में भी और सोचिए। स्पेशली हमारे अ, जो मैं महाराष्ट्र के जो हमारी सरकार है, मैं उनसे भी अपील करना चाहूँगी कि हमारे लिए भी कोई इस तरह का कोई स्कीम्स लेकर आए ताकि हम लोग भी अ, एक इज्जत भरी ज़िंदगी जी सकें।
प्रधानमंत्री ने जब बात की तो इस सब बातों से क्या प्रेरणा मिलती है आप सब लोगों को?
अ, प्रेरणा तो अ, मैं ये कहूँगी कि हाँ, कि अब ये एक चीज़ तो बहुत अच्छी हो गई है कि अ, हमारा एक व- अस्तित्व सामने आ रहा है। आज तक के एक ट्रांसजेंडर कम्युनिटी ये छुपी हुई कम्युनिटी थी कि जो सामने नहीं आ रही थी, किसी भी चीज़ प्रकार में सामने नहीं आ रही थी। लेकिन आज जब ये प्रधानमंत्री से बात हुई है तब हमको ये प्रेरणा मिलती है कि हाँ, हम समाज से अलग नहीं है, हम भी समाज का अब एक हिस्सा बन रहे हैं और समाज भी अब हम लोगों को एक्सेप्ट कर रही है और हमारे लिए नए नए विचारों के बारे में सोच रही है ताकि हम लोग भी अपने पाँव पे खड़े हो, अपना जीवन एक सुखमय जीवन निकालें और जहाँ भी फाइनेंशियल जो इश्यूज है वो सारी चीज़ों को हम ठीक कर सकें।
प्रकार की कई योजना।
Bureau report team, top story news.
Preview, preview.